नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का GRENONEWS में। जैसा कि आज आप सभी ने देखा होगा कि किस तरीके से Bihar के जो मौजूदा मुख्यमंत्री हैं, जो आने वाले समय में अपना उत्तराधिकारी का घोषणा भी सांकेतिक रूप से कर चुके हैं, उनकी बौखलाहट कैसे बढ़ी है। या आप यूं कह सकते हैं कि 2024 में जो संभावित प्रधानमंत्री के चेहरे हैं nitish kumar, आखिर क्यों बढ़ी हुई है उनकी बौखलाहट। आपको बताते चलें कि Bihar में पिछले दिनों, अभी हाल की घटना है, सत्रह लोगों की जहरीली शराब पीने के वजह से मौत हुई है। जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना, Bihar में जहां शराबबंदी है, लेकिन आमतौर पे कहा जाता है और आमतौर पे आपको देखने को मिलता है Bihar में कि शराब की होम डिलीवरी हो रही है और आए दिन हर महीने आपको कहीं ना कहीं ये इस तरीके की सूचना आती है कि इस अमुक जिला में, कभी सहरसा में, तो कभी मधुबनी में, तो कभी जहानाबाद में, तो कभी अरवल में, तो कभी रोहतास में, तो कभी कैमूर में जहरीली शराब पीने के वजह से मौत हुई है। और नेता प्रतिपक्ष जो है विजय कुमार सिन्हा, विजय कुमार सिन्हा ने इस मुद्दा को उठाया कि आज विधानसभा में इस मुद्दे पे चर्चा हो कि जहरीली शराब के वजह से जो मौ-, मौत हो रही है तो शराबबंदी की किस तरीके की व्यवस्था है, इस पे विधानसभा में चर्चा हो, जिसे लेकर के हंगामा विधानसभा में जोर का पकड़ा। तो अचानक से जो मुख्यमंत्री nitish kumar है उनकी बौखलाहट सामने आई। आप सुन सकते हैं इस वीडियो में किस तरीके से nitish kumar ने जो है आज विधानसभा में जवाब दिया। आइए अब जानते हैं आखिर क्या मायने हैं इस वीडियो के। अगर इस वीडियो के मायने की बात करें तो आप स्पष्ट तौर पर आपने अभी देखा कि किस तरीके से nitish kumar बौखला गए हैं। तो ये बौखलाहट साफ इससे झलकता है कि कुढ़नी का उपचुनाव का जो असर है वो भी nitish kumar पे दिख रहा है, ऐसा विपक्ष का कहना है, जो भाजपा, Bihar की भाजपा है उसका ये कहना है। आज कुढ़नी से जो नवनिर्वाचित विधायक हैं केदार प्रसाद गुप्ता, केदार प्रसाद गुप्ता जब Bihar विधानसभा में आए तो लोगों ने नारा भी लगाया कि कुढ़नी तो बस झांकी है, पूरा Bihar बाकी है। तो ये उसकी बौखलाहट भी हो सकती है एक तरीके से। आप जिस तरीके से हमेशा विधानसभा या लोकसभा में सुनते होंगे कि यील्डिंग यील्डिंग, इस तरीके से जो लोग बोलते हैं कि दूसरे को उत्तेजित कर रहे हैं, तो आप यूं कह सकते हैं कि आज भाजपा के जो जितने विधानसभा में चुन करके जाने वाले भाजपा कोटे से जो विधायक हैं, उन्होंने उत्तेजित किया विपक्षी खेमे को और खुद स्वयं सदन के नेता nitish kumar उत्तेजित होकर के और उनकी बौखलाहट साफ झलकी। दूसरा, कल ही आपने उपेंद्र कुशवाहा को सुना होगा जो कि जदयू के संसदीय दल के अध्यक्ष भी हैं, उन्होंने खुद कहा कि जो व्यक्तिगत मेरी राय है कि Nitish Kumar अलग अलग देश के अलग अलग राजनीतिक दलों के साथ संवाद तो कर रहे हैं, लेकिन रिस्पॉन्स जो मिलना चाहिए, एक सकारात्मक रिस्पॉन्स जिससे ये उम्मीद दिखे कि Nitish Kumar के चेहरे को सब लोग स्वीकार कर रहे हैं, तो ऐसा रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है। तो ये Bihar से बाहर निकलने के पहले जो Nitish Kumar की जो बौखलाहट है वो साफ झलक रही है। अब आने वाले समय में ये तस्वीर और ज्यादा क्लियर होगा जब Nitish Kumar ने यह स्पष्ट किया है कि हमारे उत्तराधिकारी के रूप में तेजस्वी होंगे। तो अब जब अपने उत्तराधिकारी का ताजपोशी करने के बाद भारत भ्रमण पे निकलेंगे 2014 चुनाव से पहले, तब और ज्यादा स्पष्ट होगा कि क्या किस तरीके की तस्वीर बनती है, कितने अलग अलग राज्य के जो क्षेत्रीय दल हैं वो Nitish Kumar को स्वीकार करते हैं। साथ ही कांग्रेस जो एक तरफ भारत जोड़ो यात्रा के माध्यम से पूरे देश में अपनी खोई हुई जो उनकी जनाधार है उसको पाने के लिए चली हुई है, तो कांग्रेस कितना ज्यादा तवज्जो देती है Nitish Kumar को, ये आने वाला समय बताएगा। इस तरीके से जुड़ी हुई तमाम अपडेट Bihar से और राजनीति से जानने के लिए, सुनने के लिए आप जुड़े रहें GRENONEWS के साथ। अगर हमें आप यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अगर पेज पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लें। धन्यवाद।